दो प्रकृति वैद्य lesson number seven course book exercises. वाक्यों के खाली स्थान भरिए fill in the blanks. First, तुलसी और नीम का वैद्य कह, कहा जाए तो अतिशयोक्ति ना होगी। सेकंड, नीम के पानी से घाव के विषैले कीटाणु समाप्त हो जाते हैं। थर्ड, नीम की जड़ें मिट्टी की ऊपरी परत को नम रखती हैं। दिए गए प्रश्नों के लिए सही विकल्प चुनिए। फर्स्ट, सर्दी जुकाम में किसके पत्ते घोल कर घोट कर पीने से सारा रोग दूर हो जाता है? तुलसी, नीम, आम। Tulsi is a right option. Second, प्रकृति ने हमारे उपयोग के लिए फलता फूलता क्या बनाया है? प्राणी जगत, मनुष्य जगत, वनस्पति जगत। वनस्पति जगत is right option, tick. Third, किस पेड़ की पूजा की जाती है? नीम, तुलसी, शीशम। Tulsi is a right option, tick. चारपाई के पाए किस लकड़ी से बनाए जाते हैं? तुलसी, बरगद, नीम। Neem is right option, tick. नीचे दिए गए शब्दों में करी प्रत्यय जोड़कर नए शब्द बनाएँ और उनके अर्थ भी लिखिए। गुणकारी, लाभकारी, आज्ञाकारी। अर्थ गुण से भरा हुआ, लाभ देने वाला, आज्ञा मानने वाला। जिस शब्द से किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान की पूरी जाति अथवा वर्ग संज्ञा कहते हैं। नीचे दिए गए वाक्यों को जाति संज्ञा शब्दों के नीचे रेखांकित कीजिए। जाति माने ऐसे शब्द जिससे किसी का होना हो, लाइक मेल फीमेल, ओके, या society, animals, like this, okay. बाग में मोर नाच रहा है, मोर इज जातिवाचक संज्ञा। पुस्तक इज जातिवाचक संज्ञा। पिताजी जातिवाचक संज्ञा। फोर्थ वन घर जातिवाचक संज्ञा। दिए गए शब्दों की सहायता से संवाद पूरा कीजिए। अनिल, चाचा जी नमस्ते, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? सुखराम, आओ बेटा, देखो मैं नीम का पौधा लगा रहा हूँ। अनिल, चाचा जी आप किसकी किसी फलदार पेड़ का पौधा क्यों नहीं लगाते?
सुखराम, बेटा नीम का पेड़ भी फलदार पेड़ से कम लाभकारी नहीं होता। इसकी पत्तियाँ पानी में उबाल कर नहाने से चर्म रोग ठीक हो जाता है। नीम की दातून से दांतों में कोई रोग नहीं होता। अनिल, मैं तो समझता था कि नीम केवल कड़वा होता है। सुखराम, यही नहीं बेटा, इसकी गुठली से तेल निकाला जाता है जिससे साबुन बनता है। इस साबुन से कई फोड़े फुंसी दूर होते हैं। अनिल, धन्यवाद चाचा जी, आज मैंने जाना कि नीम का पेड़ कितना उपयोगी होता है। Okay, think finish. Okay, this finish. If you any doubt, any confusion, you message me in my personal WhatsApp. Okay, Allah Hafiz, see you, bye.